एक बार की बात है, प्लेन में पांच लोग बेठे हुए थे, पांच यो अलग-अलग कंट्रियों के, एक ब्रिटिस बैठा हुआ था, एक अमेरिकन बैठा हुआ था, एक जर्मन बैठा हुआ था, एक चीनी बैठा हुआ था, और एक भारती बैठा हुआ थे, अब देखे, बहुरतियों की बात ही कुछ अलग होती है. तो ऐसे ही बेठे हुए थे. अब जब सभी बेठे हुए थे, महौल बना और महौल जैसे ही बना तो दारू की बोटल खुली. दारू की बोटल में भर-бर के पैक जबी ने पुए. और पैक पीने के बाद ब्रिटिस बोलता है कि अब मैं सोना चाहता हूँ और वो सोने के लिए चला गया अमेरिकन बोलता है अब मैं अपना इंटरनेट में काम करूँगा और वो काम करने लगता है जो जर्मन बैठा होता है वो बोलता है कि अब मैं आराम से बैठूँगा मस्टी करूँगा और उसके बाद चीनी बोलता है कि अब मैं यहाँ पे बैठे बैठे गाना सुनना चाहता हूँ और गाना सुनूगा अब आई भारी भारती की, वो जो भारती बेक्ती बैठा हुआ था, वो काई देर तक बैठा रहा सभी की सुनते हुए और फिर लाश्ट में कहता है, ए रे सुनो तो, तुम सब लोगों ने अपना-पना काम तो बता दिया अब मैं तुम लोग सब अपने अपना काम करो और अब मैं प्लेन चलाओंगा इतना सुनते ही सभी के हो सुड़ गय है भाईया भारतियों की बात ही कुछ अलग होती है चाहे वो देश में रहें, चाहे बेदेशों के साथ रहें चाहे किसी के भी साथ रहें उनकी बात अलग होती है